नमस्कार दोस्तों, स्वागत इस नई वीडियो में बात करने वाले हैं SSC MTS and havaldar vacancy 2022 को लेकर जो है दो महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन निकाले गए हैं। ये दोनों नोटिफिकेशन के बारे में हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं और इसका एग्जाम डेट भी जारी कर दिया गया है। अगर आपने फॉर्म को फिल किया है तो आप जो है जोर शोर से तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि इसका एग्जाम डेट भी यहाँ पे जारी कर दिया गया है। इसके अलावा एमटीएस के कितने पोस्ट हैं, हवलदार के कितने पोस्ट हैं, इसकी भी जानकारी यहाँ पे जो है नोटिफिकेशन के माध्यम से जारी कर दिया गया है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन यहाँ पे निकल के आ रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं जो हूँ S S C dot N I C dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पे, और यहाँ पे 27 अप्रैल को दिन जो है दो नोटिफिकेशन यहाँ पे निकल के आई हुई है। सबसे पहला इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो इसका जो है इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा, जिसमें बताया गया फ्रेंड्स कि अगर आप यहाँ पे फॉर्म को फिल किए हैं तो जो यहाँ पे कमीशन जो है डिसाइड किया है कि इसका जो पहला एग्जाम होगा, जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होंगे सीबीई मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए एंड हवलदार के लिए, वो जो है यहाँ पे देख सकते हैं 5 जुलाई 2022 से लेकर 22 जुलाई 2022 तक जो है आपके एग्जाम कंडक्ट किए जाएंगे। जब आपका Admit Card आएगा तो आपको कंफर्म हो जाएगा कि आपका जो है किस दिन एग्जाम होने वाला है। तो ये जो है 5 जुलाई से जो है इसका ऑनलाइन एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे और इसके 5 दिन पहले आप जो है अपना Admit Card जो है चेक करना स्टार्ट कर देंगे। तो बहुत ही बड़ी अपडेट है फ्रेंड्स, आप अभी फॉर्म को फिल कर रहे हैं, 30 तारीख तक इसका लास्ट डेट है, 30 अप्रैल तक आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं आपके पास जो है बहुत ही कम समय मिल रहा है, यानी मान के चलिए ओवरऑल आपके पास 2 महीने का समय है, मई और जून, जु, जुलाई से तो आपका एग्जाम ही स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये आपके 2 महीने जो है बहुत ही क्रूशियल टाइम है, आप इसके लिए जोर शोर से तैयारी करिए। और यहाँ पे ये भी बोला गया है कि अगर जो है यहाँ पे रीशेड्यूल भी किया जा सकता है, जो भी अब डेट है इसको शेड्यूल भी किया जाता, किया जा सकता है। इसके लिए आपको जो है टाइम टू टाइम गाइडलाइंस को समझना होगा और कोविड नाइन्टीन जो पेंडेमिक है उसके वजह से जो है रीशेड्यूल भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पे कमीशन जो है डिसाइड कर लिया है कि हम जो है अगर सब चीज सही रहा तो 5 जुलाई से जो है इसका एग्जाम स्टार्ट कर देंगे। और आपको जो है इससे रिलेटेड जानकारी के लिए आपको जो इसका ऑफिशियल वेबसाइट पर रेगुलर विजिट करना होगा। इसके बाद जो अगला अपडेट है वो यहाँ पे देख सकते हैं, एडेंडम यहाँ पे निकाला गया है। इस पे आप क्लिक करेंगे तो इसका नोटिफिकेशन जो डाउनलोड होगा इसमें बताया गया है कि एमटीएस के कितने पोस्ट हैं। तो फ्रेंड्स हर साल 8000 वैकेंसी निकाली जाती थी, लेकिन पता ना क्या हो चुका है बिहार में और यहाँ तक कि पूरे ऑल ओवर इंडिया में कि जो भी वैकेंसीज आती है उसमें हमेशा जो है कटौती की जा रही है वैकेंसी को लेकर। 8000 यहाँ पे सीट रहते थे एमटीएस के लेकर, लेकिन एमटीएस इस बार जो है यहाँ पे देख सकते हैं तीन हजार छह सौ अंठानवे पोस्ट यहाँ पे जो है निकाला है। और हवलदार जो है, हवलदार के जो पोस्ट है सीबीआईसी एंड सीबीएन में वो 3603 है। तो मात्र इतना ही पोस्ट यहाँ पे इस बार देखने को मिलेगा। 27/4 को नोटिफिकेशन देख सकते हैं, सेक्रेटरी के द्वारा निकाला गया है और यहाँ पे बताया गया है कि इतने पोस्ट पे जो है यहाँ पे एग्जाम कंडक्ट कराए जाएंगे। तो आप समझ सकते हैं फ्रेंड्स कि कितना ज्यादा यहाँ पे जो है आपका कंपटीशन होने वाला है। बहुत ही कम पोस्ट यहाँ पे इस बार रखा गया है।
तो ये फ्रेंड्स जो है दो अपडेट, दो नोटिफिकेशन यहाँ पे निकल के आ रही थी SSC MTS और हवलदार की तरफ से। अगर आपने फॉर्म को अप्लाई नहीं किया फ्रेंड्स अभी तक, तो अभी आपके पास समय है, क्योंकि सरकार जो यहाँ पे 30 तारीख तक लास्ट डेट रखी हुई है, 30/4 तक इसका लास्ट डेट है और आपको जो है दो दिन का और समय है। अगर आपने फॉर्म नहीं फिल किया है तो जल्दी से फॉर्म को अप्लाई करें। अगर डेट बढ़ता है तो मैं आपको जरूर अवगत कराऊंगा कि इसका लास्ट डेट जो है बढ़ गया। अगर नहीं बढ़ता है तो आपको 30/4 के पहले पहले फॉर्म को सबमिट कर लेना है, फाइनल पेमेंट वगैरह कर लेनी है। तो ये जो है महत्वपूर्ण अपडेट है और मैंने इसके ऊपर दो वीडियो बनाया हुआ है, फॉर्म कैसे फिल करेंगे, दोनों वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप देख लीजिएगा। और कैसे फॉर्म को फिल करना है एक बार वीडियो को जरूर देख के ही फॉर्म को अप्लाई करेगा ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे से समझ में आए। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी डाउट्स है, कमेंट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए। Thank you for watching. जय हिंद।